आउज़ बिल्लाहिमिने शैतान रजीन बिस्मिल्लाहित रुख्माने रहीन असलाम लेकूं दोस्तों मैं हूँ मौसिन रवा और आप लोग देख रहे हैं विर्चुल स्टूटेंट सपोर्ट सर्विसिस यूट्यूब चैनल जन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कीया है वो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बैल के आइकान पर भी क्लिक कर लें ताक के मेरी हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके और आप उससे सीख सकें दोफ्तों में जितने भी वीडियो होती हैं वो फिरफ और फिरफ आपको आईडिया देने के लिए होती हैं तो आपने एफ एन आईडिया ही कंसीडर किया करें दोफ्तों आज की जो मेरी वीडियो है वो MGT211 Introduction to Business का जो हमारा Quiz No.2 आया हुआ है उस हवाले से है आज का Quiz शुरू करने से पहले दोफ्तों मैं आपको बताता चलूँ के मैंने एक नया चैनल 24R7 Teachers Online के नाम से शुरू किया है जिसके उपर मैंने काफी सारे सब्जेक्ट्स के अपने lectures record करके रखे हैं जिसमें आपका Financial Accounting है, Financial Management है, Introduction to Computing C++ है, Introduction to Programming है, HTML है, Java है और बहुत सारे सब्जेक्ट्स के lectures अवेलेबल हैं तो आप उस चैनल को ज़रूर विविट कीजिए और वहां पे जो lectures अवेलेबल हैं उनसे फायदा उठाई है दोस्तों उस चैनल का जो URL है, वो मेरी इस वीडियो के description में भी मैंने add कर दिया है और आपको वीडियो के एक तताम पर www.youtube.com slash teachersonlineforyou मिलेगा, आप उस चैनल को open कीजिए और वहां पे जो lectures अवेलेबल हैं, ना फिर अफ खोद फायदा उठाई हैं बलके अपने दोस्तों को भी share करें, तो चलिए ह हम लोग अपने quiz के उपर चलते हैं और देखते हैं कि इसमें first question क्या है, first question है जी, a form designed by the employer for the prospective employee to fill out, it is called, offer letter है, application blank है, basic information form है, और none of the given option है, जो कोई भी employer एक form बनाता है और अपने employee से fill out करवाता है, उसको हम application blank कहते हैं, तो second वाला जो है, वो हमारा इस सवाल का ठीक जवाब है, next question है, competitor analysis discuss under of the following part, marketing part है, financial part है, और production part है, जब भी हम marketing competitor analysis करते हैं, तो हम उसमें फिर अफिर अफिर की marketing planning को देखते हैं, बलके financial plan को भी देखते हैं, production plan को भी देखते हैं, और सारी जीवे इसके अंदर आ जाती हैं, त तो इसलिए हमारा जो last वाला option है, all of the given option वो इस सवाल का ठीक जवाब है, next है जी, all of the following personal characteristics are found in an entrepreneur accept, follower है, prospective है, independent mind है, self confident है, तो जो entrepreneur होता है, वो follower नहीं होता, तो इसके अंदर जो first वाली option है, वो इस सवाल का ठीक जवाब है, next है जी, fourth number के उपर, in many, in franchising, all of the following are the rights of franchisee accept, इसमें right of use name है, right to use trademark है, right to use factory location है, right to use system and research चीज़ है, तो franchising, जो होता है, franchising, उसके पाफ, जो right to use factory location नहीं होता, बाकि सारे rights होते हैं, तो इसलिए हमारा जो third वाला है, third वाली option, वो इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, next है जी, fifth number के उपर, which of the following factor contributes to the failure of the business, इसमें managerial incompetence and inexperience है, neglect है, weak control system है, तो जो failure company होती है, उसके अंदर ये सारी चीवें पाई जाती हैं, और ये ही सारी चीवें वज़ा बनती हैं, उस company के failure का, तो last वाली जो option है, all of the given option, वो इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, next question है, all of the following are the main features of cooperative form, of organization accept, इसमें volunteer association है, one man, one vote है, service motive है, और class के अंदर religious and political extremes है, तो last वाला जो है, वो इसका बिलकुल ठीक जवाब है, next है जी, limited imposed by one country on importing commodities, importing commodities from an other country, इसमें tariff है, quota है, subsidies है, और all of the given option है, तो हमारे पास जो है, वो एक country से चीज़े मंगवाने का quota होता है, तो second वाली जो है, वो हमारे पास इस सवाल का ठीक जवाब है, next है जी, which of the following is not an aspect to purchase a franchise business, attractive location है, high profitability है, independency है, well known customer base है, तो इसमें first वाला जो है, attractive location वो इस सवाल का ठीक जवाब है, next है जी, ninth number पर second last, which of the following is correct formula to get the per capita income, total profits divided by total payment, total income of the country divided by total population, total payment and total profits, total imports divided by total export, जब भी हमने per capita income निकालनी हैं, तो हम देखते हैं कि हमारे मुल्की हमदन कितनी है, और उसको divide करते हैं, हमारे मुल्की अबादी कितनी है, तो इसमें जो second वाली option है, total income of the country divided by total population, that is the formula for calculating the per capita income of the country, तो second option जो है, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, next और last question है, जी, decision about activities performed by the worker is called, planning, leading, controlling and organizing, जब हमारे जो worker हैं, वो decision activities के अंदर perform कर रहे हैं, तो it means के they are organizing things, वो organize कर रहे हैं things को, तो last वाली जो option है, वो हमारे इस सवाल का बिलकुल ठीक जवाब है, दोस्तों, ये था हमारा quiz, और वहाँ पर जो lectures available हैं, आप उनसे फाइदा उठाएं, ना फिर अफोद उठाएं, बलके अपने दोस्तों को भी share करें, ताके उन लोगों का भी फाइदा हो, जिनको इन subjects के अंदर difficulties आ रही हैं, दोस्तों, मिलते हैं अगली किसी assignment solution के साथ, ये GDP solution के साथ, ये quiz solution के साथ, ओस वकत तक के लिए मौसिन भाई को जावद दीजिए, थैंक्यू बेरी मच्छ दोस्तों, अला हाफिज,